मंजिल दूर नहीं, पाठ तेरह। प्रस्तुत पाठ में विज्ञापन जगत के जाने माने हस्ताक्षर, सुप्रसिद्ध प्रेरणादायी व्यक्तित्व का वर्णन किया गया है। अनुशासित शिक्षा तथा सुरुचिपूर्ण एवं संगीतमय वातावरण वाले परिवार में जीवन यापन करने वाले प्रसून जोशी ने अपनी रचनात्मकता से सफलता की ऊंचाइयों को छुआ है। इस पाठ में विज्ञापन जगत के जाने माने गुरु, प्रसिद्ध पटकथा लेखक, संवाद लेखक, गीतकार प्रसून जोशी के बहुआयामी प्रेरणादायी व्यक्तित्व का वर्णन किया गया है। बहुआयामी बहुत प्रकार से, जहाँ चाहा वहाँ रहा है। इस युक्ति को चरितार्थ करने वाले प्रसून जोशी ने ये प्रमाणित कर दिया कि अपने रचनात्मक मौलिक विचारों से आसमान की ऊंचाइयों को छूना संभव है। यानी व्यक्ति के अंदर जो उसकी रचनात्मकता होती है, वह अपने ही कार्यों से संसार में ऊंचाइयों को छू सकता है, उसे दूसरों के सहारे की आवश्यकता नहीं होती। जब आत्मविश्वास, लगन और पूर्ण कर्तव्य निष्ठा के साथ लक्ष्य की ओर कदम बढ़ाया जाता है तो मंजिल दूर नहीं रहती। ऐसा ही एक व्यक्तित्व उभरा है प्रसून जोशी जी का, जो आज सुप्रसिद्ध हिंदी कवि, गीतकार, पटकथा लेखक और विज्ञापन जगत के गुरु के रूप में माने जाते हैं। पटकथा लेखक बैकग्राउंड जो स्टोरी होती है, जो स्टोरी लिखी जाती है, फ़िल्मों की जो कहानियाँ होती हैं, उन्हें पटकथा लेखक कहते हैं। प्रसून जोशी का जन्म 16 सितंबर 1971 को उत्तर भारत के उत्तराखंड प्रदेश में अल्मोड़ा नामक स्थान पर हुआ। उनके बचपन के दिन अल्मोड़ा के सुंदर प्राकृतिक वातावरण में बीते। उनके पिता का नाम श्री डी के जोशी है। वे पीसीएस ऑफिसर के रूप में प्रादेशिक शिक्षा विभाग में सहायक निदेशक के पद पर नियुक्त हैं। उनकी माता का नाम सुषमा जोशी है, जो राजनीतिक विज्ञान की लेक्चरर हैं। राजनीतिक विज्ञान, पॉलिटिकल साइंस तथा ऑल इंडिया रेडियो में पिछले तीन दशकों से अपने कार्यक्रम प्रसारित कर रही हैं। शास्त्रीय गायन में उनके माता पिता दोनों सिद्धहस्त हैं। प्रसून जी का बचपन से परिवार में ही संगीत, अनुशासित शिक्षा और सुरुचिपूर्ण ढंग से वातावरण में जीवन यापन करने का सुअवसर प्राप्त हुआ। उन्होंने सत्रह वर्ष की छोटी आयु में लेखन कार्य आरंभ कर दिया, यानी कि उन्हें लिखने में रुचि थी तो वो साहित्य लिखने लगे। मैं और वो उनकी पहली रचना थी। बीएससी पास करने के बाद उन्होंने भौतिक शास्त्र में स्नातकोत्तर डिग्री प्राप्त की। स्नातकोत्तर कहते हैं पीजी, Post graduate. Institute of management technology, Ghaziabad, Uttar Pradesh से एमबीए की डिग्री प्राप्त करने के बाद उन्होंने संस्कृति और कला के प्रति अपने लगाव को पहचानते हुए विज्ञापन की दुनिया में कदम रखा। उन्होंने दिल्ली के विश्व प्रसिद्ध विज्ञापन सेवा केंद्र ओगिल्वी एंड मैदर में 10 वर्षों तक कार्य किया। वे वर्ष 2002 में मुंबई पहुँचे। वर्ष 2006 में वे दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया में रीजनल क्रिएटिव डायरेक्टर बने। दिसंबर 2006 में वे McCann world group India और पैसिफिक के रीजनल क्रिएटिव डायरेक्टर बने। उन्होंने एनडीटीवी इंडिया के लिए सच दिखाते हैं हम कार्यक्रम में कार्य किया। प्रसिद्ध अभिनेताओं के साथ ठंडा मतलब कोला को, कोका कोला के विज्ञापन का प्रचार किया और अधिकार पूर्ण भारत में विज्ञापन गुरु होने का खिताब प्राप्त किया। उन्होंने कई महत्वपूर्ण उपभोक्ता संबंधी उत्पादों के लिए पुरस्कार विज्ञापन तैयार किए। इस प्रकार क्रमशः प्रसिद्धि की ऊंचाई पर पहुँचते गए प्रसून जोशी। बचपन से ही गीत संगीत के प्रति अभिरुचि रखने वाले प्रसून जी ने कई फ़िल्मों के लिए भावपूर्ण गीत लिखे। लज्जा, फना, रंग दे बसंती, तारे ज़मीं पर, ब्लैक, दिल्ली सिक्स आदि फ़िल्मों के गीत अधिक लोकप्रिय हुए। रंग दे बसंती फ़िल्म की पटकथा संवाद भी इन्होंने लिखे, यानी कि इसकी स्टोरी भी रंग दे बसंती की इन्होंने लिखी है। इसके भाग मिल्खा भाग फ़िल्मों की पटकथा और संवाद लेखक के कार्य बहुत की बहुत प्रशंसा हुई। भाग मिल्खा भाग सभी को बहुत पसंद आई फ़िल्म। उन्होंने तारे जमी और फना फ़िल्मों के सर्वोत्तम गीत लेखन में फ़िल्म फेयर का भी पुरस्कार प्राप्त किया। इन फ़िल्मों के बारे में तो सभी को पता है। प्रसिद्ध गायिका शुभा मुदगल द्वारा गाया गया बहुचर्चित गीत अब के सावन प्रसून जी के ही गीत की रचना है। उनके सभी गीत पटकथा के अनुरूप सरस और साहित्यिक हैं। उनके गीत में भावुकता श्रोता का मन मोह लेती है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी प्रसून ज्योति ने बहुत ख्याति प्राप्त की। वर्ष 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स के उद्घाटन और समापन समारोह में श्याम बेनेगल और जावेद अख्तर के साथ कोर क्रिएटिव एडवाइजरी कमेटी के सदस्य चुने गए। इस प्रकार उन्नति के एक एक सोपान पर चढ़ते हुए प्रसून जोशी ने न केवल जीवन के आदर्श लोगों के सामने रखा, अपितु अपनी रचनात्मक योग्यता से भारत एवं विश्व को अपनी कल्पना, सूझबूझ एवं भावुकता से अधिक प्रभावित किया। विज्ञापन की दमकती दुनिया में अपनी अलग पहचान बनाई। उनकी महत्वाकांक्षाओं की मंजिल उनसे दूर नहीं है। शब्द अर्थ आप लोगों को नोटबुक में लिखना है। मौखिक प्रश्न, विज्ञापन गुरु किसे कहते हैं? उत्तर, विज्ञापन गुरु प्रसून जोशी को कहते हैं।
या प्रसून जोशी को विज्ञापन गुरु कहा गया है। प्रश्न खा, प्रसून जोशी ने अपना पहला लेख कब लिखा? प्रसून जोशी ने अपना पहला लेख मैं और वो सत्रह वर्ष की आयु में लिखा। उन्होंने किस विषय में स्नातकोत्तर डिग्री प्राप्त की? उन्होंने भौतिक शास्त्र में स्नातकोत्तर डिग्री प्राप्त की। भौतिक शास्त्र कहते हैं फिजिक्स को। अब के सावन गीत किसने गाया? अब के सावन गीत सुप्रसिद्ध गायिका शुभा मुदगल ने गाया है। प्रसून जोशी की रुचि किस ओर थी? प्रसून जोशी की रुचि संस्कृति और कला की ओर थी। अर्थग्रहण संबंधी प्रश्न। प्रसून जोशी का जन्म 16 दिसंबर 1971 को भारत, उत्तर भारत में उत्तराखंड प्रदेश के अल्मोड़ा नामक स्थान पर हुआ था। उनके बचपन के दिन अल्मोड़ा के सुंदर प्राकृतिक वातावरण में बीते। उनके पिता का नाम श्री डी के जोशी है। वे पीसीएस ऑफिसर के रूप में प्रादेशिक शिक्षा विभाग सहायक निदेशक पर नियुक्त हैं। उनकी माता का नाम सुषमा जोशी है, जो राजनीतिक विज्ञान की लेक्चरर एवं ऑल इंडिया में पिछले तीन दशकों से अपना कार्यक्रम प्रसारित कर रही हैं। शास्त्रीय गायन में उनके माता पिता दोनों ही सिद्धहस्त हैं। प्रसून जोशी को बचपन से ही परिवार में संगीत, अनुशासित शिक्षा और सुरुचिपूर्ण ढंग से वातावरण जीवन यापन करने का सुअवसर मिला। अब इसके प्रश्न है, प्रसून जोशी का जन्म कब और कहाँ हुआ? प्रसून जोशी का जन्म पहली लाइन में दे रखा है 16 सितंबर 1971 को उत्तराखंड प्रदेश में अल्मोड़ा नामक स्थान पर हुआ। उनके पिता का नाम लिखिए। उनके पिताजी का नाम श्री डी के जोशी है। उनकी माता पिता किस कला में सिद्धहस्त थे? उनके माता पिता दोनों ही शास्त्रीय गायन कला में सिद्धहस्त हैं। उनकी माता का नाम व कार्यक्षेत्र बताइए। उनकी माता का नाम सुषमा जोशी है, जो राजनीति विज्ञान की लेक्चरर हैं एवं ऑल इंडिया रेडियो में पिछले तीन दशकों से कार्यक्रम प्रस्तुत कर रही हैं। अनुशासित शब्द में मूल शब्द उपसर्ग प्रत्यय अलग कीजिए। अनुशासित में अनु उपसर्ग, शासन मूल शब्द और इत प्रत्यय है। लिखित प्रश्न का लघुत्तरीय प्रश्न, प्रसून जोशी ने एमबीए की डिग्री कहाँ से प्राप्त की? उत्तर, प्रसून जोशी ने एमबीए की degree institute of management technology Ghaziabad, Uttar Pradesh से प्राप्त की। प्रश्न खा, एमबीए की डिग्री लेने के पश्चात प्रसून जोशी किस कार्य की ओर अग्रसर हो गए? एमबीए डिग्री प्राप्त करने वाले हजारों छात्रों में इक्के दुक्के छात्र ही नाम कमाते हैं, मगर प्रसून जोशी ने संस्कृति और कला के प्रति अपने लगाव को पहचानते हुए विज्ञापन की दुनिया में कदम रखा तथा दस वर्षों तक विश्व प्रसिद्ध विज्ञापन सेवा ऑलगिवी ऑलगिवी एंड मैदर में काम किया और खूब नाम कमाया। उन्होंने किस टीवी टीवी चैनल के लिए काम किया? उन्होंने एनडीटीवी चैनल में सच दिखाते हैं हम कार्यक्रम में काम किया। उन्होंने फ़िल्म फेयर उन्हें फ़िल्म फेयर पुरस्कार किस लिए मिले? उन्हें तारे जमी पर और फना फ़िल्मों के लिए सर्वोत्तम गीत लेखन का फ़िल्म फेयर पुरस्कार मिला। कॉमनवेल्थ गेम का आयोजन कब किया गया था? कॉमनवेल्थ गेम का आयोजन 2010 में किया गया था। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पाठ के आधार पर प्रसून जोशी की चरित्रगत विशेषताएँ बताइए। उत्तर, प्रसून जोशी हिंदी कवि, गीतकार, पटकथा लेखक और विज्ञापन जगत के गुरु के रूप में जाने जाते हैं। वह एक कल्पनाशील, भावुक तथा सूझबूझ वाले व्यक्ति हैं। उनके आदर्श चरित्र हमारे लिए प्रेरणा स्रोत हैं। प्रसून जोशी ने अपनी वास्तविक योग्यता और अभिरुचि को कब पहचाना? उत्तर, प्रसून जोशी ने एमबीए की डिग्री करने के बाद संस्कृति और कला के प्रति अपने लगाव को पहचानने के साथ साथ अपनी वास्तविक योग्यता और अभिरुचि को भी पहचाना। प्रश्न तीन, वे दिल्ली से मुंबई कैसे पहुँचे? उत्तर, वे दिल्ली से विश्व प्रसिद्ध विज्ञापन सेवा केंद्र ऑलगिवी एंड मैदर में दस वर्षों तक कार्य करने के लिए के बाद 2002 में मुंबई पहुँचे। प्रश्न चार, भारतीय फ़िल्मों को उन्होंने क्या योगदान दिया? उत्तर, भारतीय फ़िल्मों के क्षेत्र में उन्होंने लज्जा, फना, रंग दे बसंती, तारे जमी पर, ब्लैक, दिल्ली सिक्स के गीत लिखे और रंग दे बसंती, भाग मिल्खा भाग फ़िल्मों की पटकथा, संवाद लेखन का उल्लेखनीय कार्य भी किया। उनके सभी गीत पटकथा के अनुरूप सरस, साहित्यिक एवं भावुकतापूर्ण है, जो श्रोताओं का मन मोह लेते हैं। प्रश्न पाँच, उनके गीतों की क्या विशेषताएँ हैं? उत्तर, उनके सभी गीत पटकथा के अनुरूप सरस, साहित्यिक व भावुकतापूर्ण से भरपूर हैं। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी उन्हें बहुत ख्याति प्राप्त हुई। निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध मानक रूप लिखिए। यहाँ मैंने सबके शुद्ध रूप लिखे हुए हैं, आप इनको अपनी नोटबुक में लिखेंगे। आदर्श, पढ़ाई, प्रशंसा प्रशंसा चाहिए, मिष्ठान, महिलाएँ, महत्व में दो ता आधे हैं, उज्जवल उज्जवल में भी दोनों जा आधे बने हुए हैं। Please like and subscribe my channel and like the video.